दोस्तों पाइथन की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक प्रोग्राम बना करके दिखाऊंगा जिसमें हम ये चेक करेंगे कि एक यूजर से जो इनपुट कराया हमने स्ट्रिंग को वो palindrome है या नहीं है। ठीक है, ये चेक करने वाले हैं हम लोग। तो क्राइटेरिया अगर मैं आपको चेक कराऊं तो स्क्रीन के ऊपर आप पढ़ सकते हो, डिफाइन चेक palindrome function. हमें एक फंक्शन बनाना है जिसका नाम होगा चेक palindrome, और ये मैंने आपको रिक्वायरमेंट दिया था। खैर अगर आपने कोई और नाम से बनाया है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बस आपका आंसर आना चाहिए, राइट। जो कि यूजर से एक वर्ड लेगा एज अ स्ट्रिंग, वो किसी का नाम हो सकता है, वो कैट हो सकता है, वो डॉग हो सकता है। ठीक है, palindrome क्या चीज होती है? कोई एक वर्ड है, अगर आप उसको पीछे से पढ़ो, अगर आप उसको उल्टा पढ़ो तो भी वो सेम हो। एग्जाम्पल के लिए अगर किसी का नाम है नमन, नमन का उल्टा अगर आप करोगे तो नमन ही आता है। अगर किसी का नाम है अमित तो इसका उल्टा आपका बन जाता है टीमा, राइट। अगर वन टू थ्री फोर से आप इसको समझना चाहो तो वन टू थ्री इसका उल्टा बनेगा थ्री टू वन, तो ये palindrome नहीं है। अगर वन टू वन है इसका उल्टा करोगे तो भी वन टू वन आएगा, तो ये एक palindrome है। ठीक है, और मैंने आपको हिंट प्रोवाइड किया था कि आपको स्ट्रिंग को रिवर्स करना है और जो आपका ओरिजिनल स्ट्रिंग है उसे और रिवर्स किए हुए को कंपेयर करना है। अगर ये दोनों आपस में मैच हो जाता है तो palindrome कहलाएगा, नहीं तो नहीं कहलाएगा। ठीक है, तो मैं इसको कट कर रहा हूं और मैंने इसको सेव कर दिया। सेव करने के बाद यहां पे मैं एक काम कर रहा हूं। सो, यहां पे मैं एक काम कर रहा हूं, सबसे पहले तो मैं एक फंक्शन को डिफाइन कर रहा हूं। ठीक है, मैंने ये एक्सरसाइज दिया था और काफी लोगों ने ट्राई किया, तीस लोगों ने देखा है अब तक, क्योंकि आपको इस वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं गया था जो मैंने इस वीडियो के अंदर ही आपको कहा था। सो, इसको जिन लोगों ने ट्राई किया स्क्रीन के ऊपर आप चेक कर सकते हो, यहाँ पे टोटल पांच लोग हैं जिन्होंने ट्राई किया। मैंने किसी को रिप्लाई नहीं दिया है। आ, देखो इस प्रोग्राम को करने के बहुत सारे तरीके हैं, बस आपका आंसर आ जाता है तो आप समझ लो कि ये करेक्ट है। किसी एक बंदे ने ऐसा किया था कि एक्चुअली उसने फॉर्मूले की लाइनों को बाहर लिख दिया, फिर फंक्शन का कोई सेंस नहीं बनता। फंक्शन हमें बनाना ही इसलिए है ताकि हमें एक काम को रिपीट ना करना पड़े और हम उस फॉर्मूले की लाइनों को फंक्शन में कन्वर्ट करके अपने पूरे प्रोग्राम में या सॉफ्टवेयर में कहीं भी उसको कॉल कर ले बार बार। जैसे कि हम प्रिंट को बुला लेते हैं, बिना हमें पता भी नहीं है कि प्रिंट कैसे काम करता है। ठीक है, उसके लाइनें क्या होंगी, जैसे हम अपने फंक्शन की लाइनें अभी लिखेंगे, तो वो मैंने सॉर्ट आउट करा दिया था। तो यहां पे मैं एक फंक्शन बना रहा हूं, डिफाइन कर रहा हूं मैं एक फंक्शन। लेट अस से मैंने फंक्शन का नाम दिया चेक palindrome. ठीक है, मैंने एक फंक्शन का नाम दिया चेक palindrome, और यहां पे आकर के ये एक वर्ड इसको चाहिए। आप चाहो तो यहां नेम रख लेना, वेरिएबल, कोई फर्क नहीं पड़ता, वेरिएबल आपकी मर्जी का रहेगा। ठीक है, अब देखो मुझे क्या करना है, मुझे ओरिजिनल स्ट्रिंग को सेव करके रखना पड़ेगा, राइट, जो कि इसके अंदर है। मुझे इस स्ट्रिंग को कन्वर्ट करना है बैकवर्ड, मुझे इसको रिवर्स करना है। ठीक है, तो रिवर्स कैसे होता है? रिवर्स करने के लिए आपका जो स्ट्रिंग है जो कि वर्ड में स्टोर है, इसको अगर आपको कन्वर्ट करना है, अगर इसको रिवर्स करना है, तो मैंने आपको कल बताया कि आप इसका लेंथ कैलकुलेट करके माइनस वन तक जा सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आप और इजी वे से करना चाहो तो आप वो भी कैलकुलेट मत करो, आप पहली वैल्यू को भी खाली छोड़ दो, आप दूसरे को भी खाली छोड़ दो और डायरेक्ट यहाँ पे माइनस वन लिख दो। इससे भी आपका स्ट्रिंग जो है ना वो रिवर्स हो जाता है। डिटेल में समझने के लिए आप कल वाली वीडियो को देख लेना, ये वाली वीडियो को, हाउ टू रिवर्स, और उसके अंदर मैंने कुछ आपको लिंक्स प्रोवाइड किए हैं, आप उससे देख सकते हो। कल मैंने आपको एडिशनल यहाँ पे एक लेंथ कैलकुलेट करना बताया था और आज मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप उसको ना भी लिखो तो भी आपका काम बहुत ईजी वे में हो जाएगा। अब ऑब्वियस सी बात है, इसको किसी ना किसी वेरिएबल मुझे स्टोर करके रखना पड़ेगा, तो क्यों ना इसको मैं reverse R E V E R S E reverse underscore word एक वेरिएबल मैंने बना लिया और उसके अंदर मैंने इसको स्टोर कर दिया, ठीक है। तो ये रिवर्स होकर के हमारे पास आ जाएगा। अब मुझे कंपैरिजन करना, अब ये हमें एक एरर दे रहा है अनयूज्ड वेरिएबल, ठीक है, हम उसको आगे यूज करेंगे। तो यहां पर मैंने लिखा हुआ है रिवर्स वर्ड इक्वल्स टू, ठीक है, हम आगे यूज करते हैं, फिर देखते हैं एरर हटता है या नहीं हटता। अब मुझे एक्चुअली चेक करना है, इसकी हेल्प से मेरा स्ट्रिंग अगर नमन है तो वो रिवर्स हो चुका है, तो वो इसके अंदर पड़ा हुआ है और ओरिजिनल इसके अंदर है, तो मुझे इन दोनों को एक्चुअली मैच करना पड़ेगा। इफ अगर जो वर्ड यूजर बता रहा है जो कि सबसे ऊपर है इस जगह पे, कंपैरिजन के लिए डबल इक्वल टू यूज करते हैं, equal to equal to reverse word, अगर वो रिवर्स वर्ड के इक्वल हो जाता है तो क्या करे। तो इफ कंडीशन के अंदर आकर के मैंने कहा रिटर्न करे, क्या रिटर्न करे, ट्रू, ठीक है, ध्यान दे टी कैपिटल रहेगा, तो ट्रू रिटर्न करके वो हमें दे। एल्स आप चाहो तो रिटर्न के बाद यहाँ पे एक मैसेज भी प्रिंट करा सकते हो कि हाँ ये palindrome है, yes it's a palindrome, but मैं नॉर्मल ट्रू और फॉल्स के साथ डील कर रहा हूं। मैंने यहाँ पे कहा नहीं तो रिटर्न करे कि palindrome नहीं है, सीधी सी बात है। तो यहां पे मैंने लिखा उसको फॉल्स, दैट्स इट, प्रोग्राम आपका हो गया खत्म। अब इसके बाद यहां पे मैं आ गया और मेरे फंक्शन को मैं कॉल कर रहा हूं, मैंने कहा चेक palindrome, ठीक है। अब मेरे इस फंक्शन को मैं कॉल कर रहा हूं और यहां पे मैंने एक इसको नेम दे दिया Naman, N A M A N, और मैं सेव कर रहा हूं और मैंने इसको कहा कि प्रिंट करे, तो यहां पे मैं लिखता हूं प्रिंट और यहां पे मैं उसको कर रहा हूं क्लोज। दोबारा से मैं एक लाइन को प्रिंट करा रहा हूं, मेरे फंक्शन को कॉल करके मैंने कहा चेक palindrome और मैंने उसको कहा जो नाम है वो है अमित, ठीक है। तो पहले केस में नमन को रिवर्स करेंगे तो एक्चुअली नमन आएगा और ये palindrome बनेगा, लेकिन अमित का रिवर्स अमित नहीं आएगा। तो यहां पे मैं अपने टर्मिनल को ओपन कर रहा हूं और फटाफट से मैं इसको डेस्कटॉप का पाथ स्पेसिफाई कर रहा हूं। रीजन इज मेरी जो फाइल है वो डेस्कटॉप के ऊपर सेव है, ठीक है। और उसके बाद मैंने इसको क्लियर कर दिया। क्लियर करने के बाद मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ पाइथन Check palindrome dot P Y, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा नॉट चेक Palindrome, डायरेक्ट हमारा Palindrome है। तो कहता है ट्रू और दूसरे में कहता फॉल्स, जो कि आप देख पा रहे हो नमन का उल्टा नमन होता है, अमित का उल्टा टीमा हो जाएगा। यूजर से अगर इनपुट लेना हो तो इस चीज को फिर हटा दो यहां से और डायरेक्ट यूजर से इनपुट ले लो। लेटेस्ट से यूजर से हम वर्ड इनपुट करा ले, तो यहाँ पे मैंने एक नेम रख दिया, नेम इक्वल्स टू, और यहाँ पे मैं कहता हूँ इनपुट, और इनपुट के अंदर मैंने कहा एंटर अ वर्ड। यहाँ पे आप वर्ड रख सकते हो, बट ये है तो होप सो प्रॉब्लम ना करे, तो यहाँ पे आप अलग रखो कुछ। लेटेस्ट से वर्ड वन कर देता हूं मैं। मैंने कहा एंटर अ वर्ड। अब यूजर जो एंटर करेगा ना वो वर्ड वन में जाकर के स्टोर हो गया। अब अगर मैं मेरे function को कॉल करूं और इसको मैं कहूं कि भाई इनपुट क्या लेना है तुझे, जो वर्ड वन बंदा बता रहा है ना उसके अंदर जो है जरा उसको चेक कर, और इसे एक वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं। लेट अस से आंसर है तो मैंने आंसर कर दिया कि मेरा रिजल्ट क्या आया, Palindrome है या नहीं है। तो इसको मैं रिजल्ट नाम के वेरिएबल में मैंने इसको स्टोर कर दिया। सिंपल है, आप किसी भी वेरिएबल में स्टोर कर सकते हो। और यहां पे आकर के मैं कहता हूं प्रिंट कर, किसे प्रिंट कर, रिजल्ट को प्रिंट कर। सेव किया और दोबारा से इसको रन करता हूं, कहता है एंटर अ वर्ड, मैंने कहा अमित, कहता फॉल्स है। दोबारा रन किया, मैंने कहा नमन, कहता ट्रू है। देख पा रहे हो? तो आप इस रिटर्न की जगह पे डबल कोट के अंदर अपने कस्टम मैसेज भी रख सकते हो। लेटेस्ट से अगर मैं डबल कोट कर दूं और इसको भी अगर मैं डबल कोट कर देता हूं यहां पे, तो मैंने इसको भी डबल कोट में डाल दिया। मैंने कहा यस इट्स अ Palindrome, और इसको मैं यहां से कॉपी कर रहा हूं, इसके अंदर पेस्ट कर रहा हूं नॉट अ Palindrome, ठीक है, नहीं है ये Palindrome, और सेव किया मैंने इसको। बहुत सिंपल है। अगर मैं इसको दोबारा रन करूं और उससे भी पहले मैं यहाँ पे एक्चुअली मैसेज में थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, कुछ ऐसा। मैंने इसको सेव किया और क्लियर किया मैंने इसको, दोबारा से मेरे फाइल को रन किया, कहता है एंटर वर्ड, मैंने कहा N A M A N, Naman को उल्टा किया, कहता हाँ भाई ये Palindrome है। मैंने कहा अमित, तो कहता नहीं है ये Palindrome, ठीक है। अगर मैं दोबारा से रन करूं और रन करके Keshav K E S H A V करूं, केशव, तो इसका उल्टा भी केशव नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये सही से काम कर रहा है और बहुत ईजी था, और जिन पांचों लोगों ने ट्राई किया बहुत अच्छी बात है, और आप धीरे धीरे करके इसको सीख रहे हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट जरूर करें, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.